नमस्कार, अब देख रहे हैं Jago Hindustan में सतीश शर्मा जाफराबादी। यमुना विकास प्राधिकरण द्वारा चौसठ दशमलव सात प्रतिशत अतिरिक्त मुआवजा किसानों को मिलना शुरू हो गया है। फिर भी किसानों में तरह तरह के भ्रम है। बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं किस तरह से यमुना विकास प्राधिकरण किसानों को दे रहा है मुआवजा, किस जिले के कितने किसानों को मिलेगा यह मुआवजा, और प्राधिकरण ने क्या योजना बनाई है, किन गाँवों में कैंप लगाए जा रहे हैं और किन गाँवों में कल लगेगा कैंप, क्या दर पर मिल रहा है यह मुआवजा और किसानों को क्या शर्तें पूरी करनी पड़ रही हैं, इस संबंध में क्या है पूरा अपडेट, आइए देखें Jago Hindustan. दोस्तों एक निवेदन और आपसे है, इस वीडियो का लिंक अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर जरूर करें ताकि जो अतिरिक्त मुआवजा के संबंध में जानकारी पाना चाहते हैं उनको पूरी जानकारी मिल सके और नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दें। आगे भी इस संबंध में जो भी अपडेट होगा हम लगातार आपको उपलब्ध कराएंगे। अब देखें अतिरिक्त मुआवजे की यह अपडेट। यमुना विकास प्राधिकरण ने चौंसठ दशमलव सात प्रतिशत atirikt-muavja किसानों को देना शुरू कर दिया है। लगभग दस हजार किसानों को यह मुआवजा मिलेगा। प्राधिकरण ने गौतम बुद्ध नगर जिले के उनतीस गांव के किसानों को यह मुआवजा देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। कुछ गांव में कैंप लगाए जा रहे हैं और कुछ गांव में जल्दी ही कैंप लगाए जाएंगे। यमुना विकास प्राधिकरण के ओएसडी शैलेंद्र सिंह ने बताया कि एक महीने में वह atirikt-muavja किसानों को दे देंगे। गौतम बुद्ध नगर के अलावा बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, आगरा के किसान भी इस संबंध में जानना चाहते हैं, लेकिन प्राधिकरण अभी गौतम बुद्ध नगर के किसानों को ही यह मुआवजा दे रही है। प्राधिकरण ने ग्यारह कंपनियों को नोटिस जारी किए हैं। इन कंपनियों से तीन सौ करोड़ रुपया प्राधिकरण को मिलेगा। इससे पहले प्राधिकरण ने मुआवजा बांटने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। गौतम बुद्ध नगर के नीलोनी, साहेबपुर, मिर्जापुर और महमदपुर गुजर गांव में यह मुआवजा मिलने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इन गांवों में कैंप लगाए जा रहे हैं। काफ़ी किसानों को यह मुआवजा राशि प्रदान कर दी गई है। मुआवजे की राशि किसानों के खाते में जा रही है। इसके बाद अन्य गांव में कैंप लगाया जाएगा। तिरथली गांव में तीस जून को अतिरिक्त मुआवजे के लिए कैंप लगाया जाएगा। जिन किसानों के मामले कोर्ट में चल रहे हैं उन किसानों को यह मुआवजा अभी नहीं मिल रहा है। सबसे पहले प्राधिकरण उन किसानों को मुआवजा दे रही है जहां पर विकास कार्य रुके पड़े हैं। एक सौ बीस मीटर, सौ मीटर, साठ मीटर, पैंतालीस मीटर और तीस मीटर के सेक्टर मार्ग जहां पर रुके हुए हैं उन गांव के किसानों को atirikt-muavja देने की प्रक्रिया सबसे पहले शुरू की जा रही है। किस दर पर किसानों को यह atirikt-muavja मिल रहा है, आइए यह भी जानें। पाँच सौ सत्रह रुपये साठ पैसे प्रति वर्ग मीटर की दर से किसानों को यह atirikt-muavja मिल रहा है। atirikt-muavja मिलने के लिए किसानों को क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने पड़ रहे हैं यह भी जानें। प्राधिकरण द्वारा किसानों से नक्शा ग्यारह, कब्जा पत्र, पासबुक, आधार कार्ड, दो गवाहों के आधार कार्ड और सौ सौ रुपये के दो शपथ पत्र लिए जा रहे हैं। इसके बाद यह कागजी प्रक्रिया पूरी होने पर किसानों के खाते में सीधे ऑनलाइन अतिरिक्त मुआवजे की राशि भेज दी जा रही है। अतिरिक्त मुआवजे पर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आने के बाद प्राधिकरण के सीईओ डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने प्राधिकरण के चार तहसीलदार इस काम में लगा रखे हैं। जिस गांव का जो तहसीलदार है और जो लेखपाल है उससे इस संबंध में पूरी जानकारी ली जा सकती है। कुछ गांव में कैंप लगाने के लिए योजना प्राधिकरण ने तैयार कर ली है। कुछ तहसीलदार ने भी अपने क्षेत्र के गांव की रिपोर्ट प्राधिकरण के उच्च अधिकारियों को भेज दी है। अनुमति मिलते ही उन गांव में भी यह प्रक्रिया जल्दी शुरू की जा रही है। अतिरिक्त मुआवजे के संबंध में जो भी अपडेट होगा हम लगातार आपको उपलब्ध कराएंगे। नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं। Jewar airport, film city, new Noida, new greater Noida, Tappal Bajna, Raya, Mathura urban centre सहित एनसीआर के डेवलपमेंट और खास मुद्दों पर आप रखते हैं ध्यान, तो लगातार देखते रहें Jago Hindustan में। सतीश शर्मा जाफराबादी, नमस्कार।